हेलो my dear students, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बच्चों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे आर डी शर्मा की exercise 19.2 surface area and volume of a right circular cylinder. बच्चों, मैं आपको बता दूं कि Exercise 19.2 के क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 15 तक को हम सॉल्व कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 16 एंड 17 की। तो चलिए बच्चों, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं, क्योंकि यहाँ पर होगी सिर्फ और सिर्फ मुद्दे की बात। बच्चों, सबसे पहले हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की। The height of a circular cylinder is 10.5 metre. 3 times the sum of the areas of its two circular faces is twice the area of the curved surface. Find the volume of the cylinder. तो चलिए बच्चों, सबसे पहले हम समझ लेते हैं इस क्वेश्चन का मतलब क्या है। देखिए, आपको हाइट गिवन है, ये आपका circular cylinder है, हाइट का वैल्यू है 10.5 मीटर। ओके, इसके बाद क्या बोला गया है, 3 times the sum of the areas of its two circular faces. Okay, तो आपके टू सर्कुलर फेसेस कौन-कौन से होंगे बच्चों? एक तो ये वाला, ठीक है, टॉप वाला, और एक बॉटम वाला, ठीक है, बॉटम में भी होगा आपका, ओके, ये आपका होगा पाई आर स्क्वायर और ये भी होगा आपका पाई आर स्क्वायर. दोनों को ऐड कर लेंगे तो कितना आ जाएगा बच्चों, टू पाई आर स्क्वायर. मेरी बात आ रही है समझ में? बच्चों, आज मेरी तबीयत थोड़ी सी डाउन है, गला खराब है, so sorry for that, I will try my best. तो चलिए अब समझ लेते हैं ये जो स्टेटमेंट है इसका मतलब क्या है। 3 टाइम्स, 3 गुना किसका है, sum of the areas of two circular faces. Okay, 3 times the sum of the areas of two circular faces. आप दोनों को ऐड कर देंगे जो सर्कुलर फेसेस हैं आपके, ओके, cylinder के अंदर, यानी कि टू पाई आर स्क्वायर, इसका 3 गुना। मेरी बात आ रही है बच्चों समझ में? 3 times the sum of the areas of its two circular faces. आपने दोनों को ऐड कर दिया सर्कुलर फेसेस को, तो आपके पास आ गया two pi R square. Okay, इसका 3 गुना है, इसका 3 टाइम्स है। ओके, तो आप यहां पर लिख देंगे two pi R square. Okay, तो बच्चों इसके बाद क्या बोला गया है, is twice the area of the curved surface. तो इसका सिंपल सा मतलब है ये जो cylinder है इसके कर्व्ड SURFACE AREA का 2 गुना, ट्वाइस। ओके, इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है यहाँ पर इसके बराबर है, इसके इक्वल है। Okay, 2 times of curved surface area. Okay, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, जल्दी से बताइए।
Two pi R H. Okay, तो यहाँ से आप एच का वैल्यू यहाँ पर पुट कर देंगे। एच का वैल्यू आपको गिवन है, ओके, हाइट आपको गिवन है, तो आप क्या निकाल लेंगे, आर का वैल्यू फाइंड कर लेंगे। मेरी बात आ रही है समझ में? तो चलिए टू से टू आपका ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा three pi R square is equal to two pi R H. Okay, तो ये पाई से पाई आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। इसके बाद आपका एक आर से एक आर कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पर बचेगा आपका three R is equal to two H. तो बच्चों यहाँ से आप आर का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। आर का वैल्यू हो जाएगा two H upon three. Okay, तो यहाँ पर आप एच का वैल्यू पुट कर देंगे ten point five, okay, two into ten point five upon three. तो बच्चों इसके बाद इसको सॉल्व कर लेंगे। ओके, इसको आप कट कर लेंगे, ये आपका आ जाएगा थ्री पॉइंट फाइव और इन दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद आपके पास आ जाएगा seven. Okay, this is your seven metre. तो that means radius का वैल्यू आपके पास आ गया सेवन मीटर। तो बच्चों जैसा कि आप जानते हो, आपसे पूछा गया था find the volume of the cylinder. तो इस cylinder का वॉल्यूम फाइंड करने के लिए आपके पास आर और एच का वैल्यू होना चाहिए। ओके, तो एच का वैल्यू आपको ऑलरेडी गिवन था, आर का वैल्यू आपने यहाँ से फाइंड कर लिया, तो सिंपली वैल्यूज को यहाँ पर पुट कर देंगे और वॉल्यूम आप निकाल लेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम वैल्यूज को पुट कर लेते हैं, twenty two upon seven into R square. Okay, तो that means are का वैल्यू आपके पास सेवन है, तो यहाँ पर आप लिख देंगे सेवन इंटू सेवन। एच का value ten point five which is given to you. Okay, तो यहाँ से आपका सेवन से सेवन कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आप इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे twenty two into seven into ten point five. Okay, तो बच्चों इसको आप मल्टीप्लाई कर लीजिए, आपके पास आंसर आ जाएगा one thousand six hundred seventeen metre cube. Okay, so this is the answer for this problem. तो चलिए बच्चों अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की। How many cubic metres of earth must be dug out to sink a well twenty one metre deep and six metre diameter? Find the cost of plastering the inner surface of the well at rupees nine point five zero per metre square. सबसे पहले हम इसका मतलब समझ लेते हैं, जिससे इस क्वेश्चन को सॉल्व करना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। आपसे पूछा है how many cubic metres of earth must be dug out to sink a well twenty metre deep and six metre diameter. देखो अब यहाँ पर बोला गया है आपको एक वेल क्रिएट करना है, यानी कि एक कुआँ आपको क्रिएट करना है जमीन के अंदर, ठीक है। अगर आपको कुआँ क्रिएट करना है तो उसके लिए आपको कुछ मिट्टी निकालनी पड़ेगी। मेरी बात आ रही है समझ में? इस डगआउट का मतलब है कि मिट्टी को खोदकर बाहर निकालना, ठीक है। सिंक का मतलब है गड्ढा, ओके, वेल का मतलब है कुआँ। How many cubic metres of earth, इस अर्थ का यहाँ पर मतलब है जमीन यानी कि मिट्टी, ओके। कितनी आप बाहर निकालोगे, डग आउट, खोदकर कितना बाहर निकालोगे, ओके। तो यहाँ पर देखो मेजरमेंट गिवन है, 21 मीटर डीप होना चाहिए। ये जो कुआँ है, वेल है, ओके, यहाँ पर मैंने मेंशन कर दिए, ये जो कुआँ होगा, ठीक है, ये कैसा होगा, Cylinder की शेप में होगा। हाइट होगी आपकी 21 मीटर और डायमीटर होनी चाहिए 6 मीटर। अगर डायमीटर 6 मीटर है आपकी तो रेडियस कितनी हो जाएगी, 3 मीटर ऑब्वियसली, ओके। इसके बाद आपसे पूछा है find the cost of plastering the inner surface of the well at rupees nine point five zero per metre square. तो बच्चों अब आपसे पूछा गया है कि ये जो कुआँ है इसको अंदर से प्लास्टर करना है, इसका जो इनर सरफेस है उसको प्लास्टर करना है और उसके प्लास्टर करने की जो कॉस्ट होगी वो आपसे पूछी गई है। तो यहाँ पर दो चीजें आपसे पूछी गई हैं, पहला जो वॉल्यूम है, ओके, और दूसरा है कॉस्ट। तो चलिए बच्चों वन बाय वन सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले आपको फाइंड करना है वॉल्यूम। तो वॉल्यूम के लिए बच्चों आपको पता होना चाहिए रेडियस और हाइट का वैल्यू, जो कि आपको यहाँ पर गिवन है क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। तो ये बहुत आसान है, फॉर्मूला आपको मालूम है पाई आर स्क्वायर एच। तो वैल्यूज को यहाँ पर पुट कर देंगे, 22 upon seven into R square, okay, तो that means 3 का स्क्वायर जो कि 9 हो जाएगा। तो बच्चों इसके बाद हाइट का वैल्यू आप पुट कर देंगे जो कि आपको गिवन है 21 मीटर, ओके। तो यहाँ पर इसको आप सॉल्व कर लेंगे, ये आपका 3 आ जाएगा, ओके। तो ये आपका आ जाएगा 22 इंटू ट्वेंटी सेवन, ओके। इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, आपके पास आ जाएगा 594 मीटर क्यूब, ओके। तो वॉल्यूम आप निकाल चुके हैं बच्चों। वॉल्यूम निकालने के बाद आपको फाइंड करना है cost of plastering the inner surface of the well at rupees nine point five zero per metre square. तो इस बात को थोड़ा ध्यान से समझना, इसकी कॉस्ट निकालने के लिए जो आपका इनर सरफेस है, ओके, तो वो बेसिकली क्या है, आपका एक तरीके से कर्व्ड SURFACE AREA है। तो सबसे पहले आपको निकालना पड़ेगा कर्व्ड SURFACE AREA, ओके। उसके बाद आपको ये जो रेट आपको गिवन है इससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है, उस एरिया को, तो वो आपके पास टोटल कॉस्ट निकल के आ जाएगी, ओके। तो चलिए सबसे पहले हम निकाल लेते हैं कर्व्ड SURFACE AREA। आप लिखेंगे curved surface area, okay, two pi R H. तो यहाँ पर आप वैल्यूज को पुट कर देंगे, two into twenty two upon seven into R, R का वैल्यू आपके पास गिवन है 3 मीटर, एच का वैल्यू 21 मीटर, तो इसको आप सॉल्व कर लेंगे, ये आपका 3 आ जाएगा, ओके। ये आपके पास 44 इंटू नाइन। तो बच्चों ये सॉल्व होके आपके पास आ जाएगा 396 मीटर स्क्वायर, ओके। ये आपका कर्व्ड SURFACE AREA होगा। तो बच्चों जैसे ही आपका कर्व्ड SURFACE AREA निकल के आ जाता है, उसके बाद आप निकाल लेंगे total cost of plastering, okay. तो आप यहाँ पर लिख देंगे, मैं यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, ओके। आप यहाँ पर लिखेंगे total cost of प्लास्टरिंग। तो ये क्या होगा बेसिकली बच्चों, ये जो कर्व्ड SURFACE AREA है, ओके, ये जो आपका कर्व्ड SURFACE AREA है, इसी को आपको मल्टीप्लाई करना है पर मीटर स्क्वायर। ओके, ये आपका टोटल कर्व्ड SURFACE AREA है। ओके, और यहाँ पर आपको पर मीटर स्क्वायर दे रखा है। ओके, तो चलिए हम यहाँ पर वैल्यूज़ को पुट कर देते हैं 9.50, तो ये आपका है 396, ओके, 396 मीटर स्क्वायर, और ये है आपका 9.50 पर मीटर स्क्वायर। तो मीटर स्क्वायर से मीटर स्क्वायर आपका कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा 3762। ओके, ये आपका रुपीज़ में होगा। So this is the answer for this problem. तो बच्चों आपने देखा कितना आसान था, आपको रेडियस और एच का वैल्यू ऑलरेडी गिवन था, यहाँ से आपने वॉल्यूम निकाल लिया, उसके बाद आपने जो कर्व्ड SURFACE AREA है उसको फाइंड कर लिया। ओके, और यहाँ पर जो आपको कॉस्ट गिवन थी, रेट गिवन था, वो आपको पर मीटर स्क्वायर का गिवन था, तो आपने यहाँ पर total curved SURFACE AREA find कर लिया। ओके, और रेट से यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दिया, तो आपके पास टोटल कॉस्ट निकल के आ गई। तो चलिए बच्चों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये दोनों क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। अगर फिर भी कुछ डाउट है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं, आई विल डेफिनेटली रिप्लाई। तो बच्चों आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ। So thank you so much for watching this video.